दो से तीन लीटर पाने उबाल लिया है एक बड़ा चमच नमक दाल देंगे और एक चमच हम दालेंगे होगे है और मैंने 500-500 ग्राम के असपास हब का नोडल है इनको भी डाल देंगे और ग्यास की फ्लेम रखें और फूल और इनको हिलाते रहेंगे थोड़ी देर के लिए अब थोड़ी देर में यह खूल जाएंगे यह अच्छे से देखी सारा खुल गया है अभी हम इसको एक से डेड़ मिनट ही पकाएंगे इसको खुला ही हम पका लेंगे कि अब देड़ मिनट हो गया है गैस की फ्लेम बंद कर देंगे उसको हम कवार कर देंगे तीच से चार मिनट के लिए चार मिनट हो गये है ्याँ भास लेंगे अभी इनको भाए निकाल लेंगे यह नोर्मल टमप्रेटर यह पानी है अच्छे से बास कर लेंगे इनको अच्छे से जाड़ के हम पाने निकाल देंगे एक मैंने ट्रे ले लिए है यह ट्रे में हम ठेला देंगे इसको अभी हम ओल डाल देंगे अब हमें अच्छे से इसमें लगाना है हलके हाथ से हम ऐसे हलका करम है तो हाथ का इस्तेमाल नहीं करेंगे ऐसे लगा देंगे ज्यादा जोर से नहीं आराम से भी हो जाएगा और अब हम इनको ठंडा होने देंगे सब्सक्राइब करें लंबा काटा है प्याज है सिम्ला मीर्च है गाजर है और पत्ता गोबी है यह मैंने लोही की कडाई लेली है गरम कर लिए अच्छे से दो चमचम तेल डालेंगे और इसको अच्छे से घुमा देंगे इसको चारो तरफ से ओल लग जाना चाहिए इसमे जास की फ्लेव हम पूली रखेंगे लैस हम डालेंगे देट से मच्छ इसको चैटन के लिए भूल लेंगे साथ में हम डालेंगे प्यास, सिम्ला मीर्च और गाजर और इसको पटकी चैकंचे ली कूट करेंगे जासी से ख़ूली रखेंगे नाम अभी हम डालो हम डाल देगे पत्ता रोवी तो पत्ती चैकंचे ली पूपर लेंगे कि हमने कुप अधिया सब्सक्राइब करिए नूडल डाल देंगे इसमें इसमें दूला दिखें हरा प्यास डालेंगे हम लंबाल भू मैंने काप लिया था नमक डालेंगे टेश्ट की साथ से हरी मिर्ची डाल लेंगे यह हरी मिर्ची का पेस्ट है दो चमस्ट वो डाल देंगे आदर तमस्के आसपास में चीनी डाल देंगे है अब इसके बिना भी इसको बना सकते हैं अच्छे से आप से ही मिला देंगे लाइथ हाग से मिलाना है थोड़े से में ग्रीन आइन और डाल रही हूं गैस की फिले में बंद कर देंगे एक बार और मिला देंगे इसको और फिर हम इसको निकाल लेंगे हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ से लता बार मिला देंगे